हेलो स्टूडेंट, हम लोग रियल एनालिसिस स्टार्ट कर रहे हैं और रियल एनालिसिस यानी कि वास्तविक विश्लेषण, तो नाम से ही पता लग रहा है हमें कि रियल एनालिसिस के अंदर रियल नंबर्स की एनालिसिस की जाएगी, रियल नंबर पर विश्लेषण किया जाएगा। हम रियल नंबर्स को पहचानेंगे यहाँ पर कि रियल नंबर्स किस तरह की प्रॉपर्टी अपने अंदर रखते हैं। रियल नंबर कई प्रॉपर्टी, कई एक्सियोम्स को फॉलो करते हैं, कभी कई सारी अभिगृहतियों को, एक्सियोम्स मींस अभिगृहतियां, तो अभिगृहतियों को ये फॉलो करते हैं, संतुष्ट करते हैं। कुछ अभिगृहतियां ऐसी होती है जैसे कंप्लीटनेस, ऑर्डर्ड एक्सियोम्स और फील्ड। जैसे कि जिसे हिंदी में हम लोग कहते हैं कि पूर्णता, क्रमता और क्षेत्र। तो जो रियल नंबर होते हैं वो कंप्लीटनेस, ऑर्डर्डनेस और एक्सियोम्स, जो फील्ड एक्सियोम्स हैं उनको वो फॉलो करते हैं। तो रियल एनालिसिस के अंदर नंबर की कुछ प्रॉपर्टियों को और कुछ एक्सियोम्स जो हैं उनको फॉलो कर जो ये करते हैं उन पर हम लोगों को डिस्कस करना है। इस रियल एनालिसिस के अंदर उनके अंदर हम लोगों को उनको पहचानना है कि किस तरह से रूल यहाँ पर जो प्रिंसिपल है, रूल है, वो ये नंबर्स जो हैं वो फॉलो करते हैं। अब इनके अंदर समझने के लिए, इसे पहचानने के लिए हम लोगों को यहाँ पर सबसे पहले जो रियल नंबर है उसको यहाँ पर उस पर स्टडी करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को फील्ड के बारे में, क्षेत्र के बारे में स्टडी करनी होती है। और जो फील्ड और क्षेत्र जो हैं ये आपको तभी, जो फील्ड एक्सियोम्स हैं, क्षेत्र जो हैं, ये आपको तभी ज्यादा अच्छे से समझने में आ सकते हैं जब आप ग्रुप के बारे में नॉलेज रखते हो, यानी कि समूह के बारे में नॉलेज रखते हो। ग्रुप, समूह। तो जो ये समूह है, ग्रुप जो है, ये हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा में सबसे पहले पढ़ा था। अब एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा में आपने ग्रुप पढ़ा था तो ग्रुप के साथ साथ थोड़ी बहुत नॉलेज आप लोगों को फील्ड के बारे में भी दी गई थी। अब सबसे पहले ग्रुप क्या होता है उसके बारे में हमें डिस्कस करना होगा, क्योंकि हम सीधे रियल नंबर सिस्टम पर नहीं आ सकते। सीधे रियल नंबर के सिस्टम पे आने के लिए पहले हमें फील्ड पहचानना होगा और फील्ड को पहचानने के लिए पहले हम लोगों को ग्रुप पहचानना होगा। तो ये ग्रुप है क्या? तो ग्रुप क्या है, अगर आप थोड़ा सा यहाँ ध्यान दें तो हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा के अंदर जब इन्हें स्टडी की थी तो हमने वहां पर हल्का फुल्का पहले तो हमने ये देखा था वहां कि जो फील्ड है वो फील्ड में एक हमारे पास सेट होता है और दो हमारे पास ऑपरेशन होते हैं।
जबकि जो ग्रुप है उस ग्रुप के अंदर हमारे पास एक सेट होता है और एक हमारे पास ऑपरेशन होता है, चाहे वो प्लस का हो या फिर वो मल्टीप्लिकेशन का हो। हम इनको बोलते जरूर हैं कि ये प्लस ऑपरेशन है और मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन है, पर लेकिन ये इनका हर वक्त ये मीन नहीं होता है कि प्लस का मतलब जो हम लोग आज तक पढ़ते हुए आए हैं कि दो और टू और टू को हम प्लस करें तो फोर बने, तो ये एडिशन और मल्टीप्लिकेशन सेम वो वैसे नहीं होते हैं जैसे हम लोग आज तक पढ़ते हुए आए हैं। इनकी अपनी अपनी डेफिनेशन हो सकती है। हम लोग ये भी कह सकते हैं कि हाँ, ये प्लस और मल्टीप्लिकेशन जो है ये नंबर्स पर काम कर रहे हैं और नंबर्स पे काम कर रहे हैं तो नंबर्स पे इनका मीन वही है जो आज तक हम लोग पढ़ते हुए आए हैं। पर लेकिन कुछ यहाँ पर ऑपरेशन जो है वो अपने आप में कुछ डिफाइन होते हैं। जैसे कि अगर मान लो सपोज करो मैंने लिखा कि a plus B equals to A plus B minus A B, और यहां जो ये प्लस है, अब हमने लिखा प्लस है तो इस प्लस की एक डेफिनेशन है, तो ये जो प्लस है इसको राउंड करके यहां पर दे दिया है ना। तो ये बताया जा रहा है यहां पर कि दो एलिमेंट पर जब आप लोग प्लस ऑपरेशन काम में लेते हैं, तो अब ये स्पेशल देखिए इसका ऑपरेशन यहां दिया हुआ है, वो इस तरह का सिंबल बना करके दिया है जो ये बता रहा है कि आप इन दोनों को पहले तो ऐड कर दें और इन दोनों को मल्टीपल करके इस आने जो ए प्लस बी से जो रिजल्ट आया था उसमें से आप उसको सब्ट्रैक्ट कर दें। तो इस तरह का ऑपरेशन ये हमारे पास जो ऑपरेशन हमें देखने को मिल रहा है वो कार्य करता है, वो उसके अंदर डिफाइन होता है। ये इस तरह से डिफाइन किया गया है कि वो दो एलिमेंटों को ऐड करता है, मल्टीपल करके उसके रिजल्ट में से उसको सब्ट्रैक्ट होता है। तो ऑपरेशन जो होते हैं वो अप, अपनी डेफिनेशन खुद अपने पास रखते हैं। ऑपरेशन की एक स्पेशल डेफिनेशन होती है। ऑपरेशन ये कहते हैं कि हम लोगों को किस तरह से ऐड करना है, किस तरह से सब्ट्रैक्ट करना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि डिफरेंशिएशन, अब डिफरेंशिएशन हम लोग जब करते हैं तो जो डिफरेंशियल ऑपरेटर है उसकी अपनी आपकी एक डेफिनेशन है। तो डिफरेंशियल ऑपरेटर जो है तो वो काम क्या करेगा कि जैसे सपोज करो कि हमने x की पावर n पर d by D x, ये डिफरेंशियल ऑपरेटर को काम में लिया, तो वो इसकी जो वैल्यू बना करके हमें देगा वो देगा n x की पावर n माइनस वन, मतलब वो उसकी पावर को एक कम कर देता है और पावर के कोफिशिएंट से मल्टीपल करके रिजल्ट देता है। तो ये डिफरेंशियल ऑपरेटर का वर्क है। तो हर जो ऑपरेटर होते हैं, हर जो संक्रियाएं जो होती हैं वो अपने आप में कुछ डेफिनेशन लेकर के चल रही होती है, उनकी खुद की अपनी एक डेफिनेशन होती है कि उनको किस तरह से वर्क करना है। तो डिफरेंशियल ऑपरेटर की डिफरेंशियल ऑपरेटर की डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली इसका रिजल्ट इस तरह से आता है। इंटीग्रेशन ये भी एक इंटीग्रेशन ये भी एक ऑपरेटर है हमारे पास।
राइट। प्लस ऑपरेटर होता है, माइनस ऑपरेटर होता है, मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर होता है, तो ऑपरेटर्स कई सारे होते हैं और अपनी अपनी डेफिनेशन लेकर के चल रहे होते हैं। तो यहां पर हम लोग जब डिस्कस करते हैं प्लस एंड मल्टीप्लिकेशन पर, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये प्लस जो दो संख्याओं को जोड़ने वाला प्लस है वही हो। यदि अगर सपोज करो कि मैंने जो ये सेट है आपको, वो अगर मैंने मैट्रिक्स का सेट दे दिया अगर आपको, तो मैट्रिक्स हमारे पास ए प्लस बी, तो मैट्रिक्स ए प्लस बी का मतलब हो गया आप दो मैट्रिक्स को यहां पर ऐड कर रहे हैं, और दो मैट्रिक्स को ऐड कर रहे हैं तो अब ये जो प्लस ऑपरेशन है वो क्या काम करेगा, दोनों मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करेगा। शर्त यह है कि दोनों मैट्रिक्स के जो ऑर्डर हैं वो सेम होने चाहिए। तो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट जो होंगे मैट्रिक्स के, उनको वो ऐड करेगा और एक नई मैट्रिक्स बनाएगा, राइट ना। तो यहां पर ये जो प्लस है वो मैट्रिक्स के लिए आया है, और मैट्रिक्स में एडिशन कैसे होता है ये हमें स्कूल लेवल पर भी सिखाया गया है कि करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड कर दीजिए, राइट ना। तो और अगर मैं यहां लिखता हूं कि टू प्लस थ्री, तो इसका रिजल्ट हम लोग फाइव लिखेंगे। ये नंबर्स के लिए हमने एडिशन सीखा हुआ है, ये मैट्रिक्स के लिए एडिशन होता है जिसके अंदर हर एक एलिमेंट ऐड होता है। तो नंबर नंबर को ऐड किया तो नंबर बना, मैट्रिक्स मैट्रिक्स को ऐड किया तो मैट्रिक्स बनी। तो हम एलिमेंट को ऐड करने पर या एलिमेंट को मल्टीपल करने पर उससे जो नया एलिमेंट बन रहा है, क्या वो भी उसी कैटेगरी का है, क्या उसकी भी पूरे उसके भी गुण वही हैं जो उस सेट के अंदर आने वाले एलिमेंटों के होते हैं। तो ये सभी जो डिस्कस है वो इन्हीं में ही होता है कि क्या वो इस तरह के जो डिस्कस है वो ग्रुप के लिए बनेंगे या नहीं बनेंगे, फील्ड के लिए बनेंगे या नहीं बनेंगे, राइट। तो ऐसी स्थिति में हम लोग बात ये कर रहे हैं कि हम लोगों को यहां पर एक सेट दिया हुआ होता है और एक हम लोगों को यहां पर ऑपरेशन दिया हुआ होता है। तो ग्रुप के अंदर एक सेट होता है, एक ऑपरेशन होता है। जो सेट है वो उस ऑपरेशन के लिए कुछ अपनी प्रॉपर्टी रखता है, क्या प्रॉपर्टी रखता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। इसी तरीके से जो फील्ड है उस फील्ड के लिए दो ऑपरेशन एक साथ काम करते हैं, वो किस तरह से काम करते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टी होती है वो भी हम लोग यहां देखेंगे। तो यहाँ जो सेट है हमारे पास एक, वो प्लस के लिए या मल्टीप्लिकेशन के लिए, तो ये प्लस और मल्टीप्लिकेशन हम लिखते हैं, पर जनरली अगर देखा जाए तो हम इसको यहाँ जी और स्टार लिख करके रिप्रेजेंट करते हैं, जी स्टार, ये स्टार। अब ये स्टार में इसकी संक्रिया है, चाहे वो प्लस की हो सकती है, चाहे वो मल्टीप्लिकेशन की हो सकती है, चाहे वो इस तरह से प्लस करके राउंड करके जो एक स्पेशल वर्किंग जो होती है वो इस तरह से बता सकते हैं। तो स्टार मतलब ऑपरेशन, वो किसी भी तरह का ऑपरेशन हो सकता है।
करेक्ट। तो हम लोगों को यहां पर, यहां हम लोगों को बात करनी है सबसे पहले ग्रुप पर। हमें सबसे पहले ग्रुप पर बात करनी है। अब ग्रुप पर बात करेंगे तो यहां पर एक सेट होता है और एक ऑपरेशन हमारे पास होता है। अब ग्रुप में एक सेट एक ऑपरेशन है, तो पहली बात तो ये जो ऑपरेशन है ये ऑपरेशन हमारे पास बाइनरी होना चाहिए, बाइनरी ऑपरेशन, बाइनरी ऑपरेशन। इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया, बाइनरी ऑपरेशन, द्विआधारी संक्रिया। अब ये कई सारे स्टूडेंट तो ये भी हैं अभी तक ऐसे कि उनको ये नहीं पता होता है कि ये बाइनरी ऑपरेशन क्या होता है, द्विआधारी संक्रिया क्या होती है। तो बाइनरी ऑपरेशन, द्विआधारी संक्रिया, बड़ी सिंपल सी बात है। देखो जरा समझिए आप जरा, मैं अगर आपको यदि ये कहता हूं कि आप एक सेट लीजिए इंटीजर नंबर का, यानी कि पूर्णांकीय संख्याओं का समुच्चय लीजिए। तो मैंने यहाँ पर एक पूर्णांकीय संख्याओं का समुच्चय ले लिया है जिसको हम लोग आई से भी शो करते हैं और इसको हम लोग जेड से भी शो करते हैं, राइट। अब इसके अंदर अगर हम देखें तो हमारे पास minus two, minus one, zero, plus one, plus two चलती रहती है, है ना। हम लोगों ने यहाँ पर इंटीजर का एक सेट लिया, पूर्णांक की संख्याओं का समुच्चय लिया। आप मुझे बताइए कि अगर इसके अंदर जो नंबर्स रखे हुए हैं, अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि इनमें से कोई भी दो नंबर आप लोग जोड़िए, ऐड कीजिए उसे, और ऐड करने के बाद ये देखिए कि क्या जो आपके पास रिजल्ट आ रहा है, क्या वो रिजल्ट भी इसी सेट में आपको देखने को मिलता है। अगर आप यहाँ पर कोई भी दो नंबर, जैसे वन और टू को हमने ऐड किया तो कितना आया, थ्री आया। क्या थ्री इंटीजर में ही मिलेगा हमें देखने को? डेफिनेटली मिलेगा। जीरो को वन को ऐड कीजिए, वन बना, वन इसी के अंदर मिलता है, डेफिनेटली मिलता है। माइनस टू को और प्लस टू को ऐड कीजिए, कितना बना, जीरो बना, वो जीरो भी इसी सेट के अंदर देखने को मिलता है। माइनस वन को और टू को ऐड कीजिए, कितना बना, प्लस का वन बना, वो भी हमें इसी सेट में देखने को मिलता है। तो अगर हम किसी सेट के दो एलिमेंट अगर हम लेते हैं और उन पर वो ऑपरेशन हम लोग यहाँ पर वर्क करवाते हैं, तो उस ऑपरेशन को वर्क करने पर, वर्क करवाने पर उससे जो रिजल्ट बनता है वो रिजल्ट भी अगर उसी सेट में होता है तो ऐसा ये जो ऑपरेशन है उसको हम लोग बोलते हैं बाइनरी ऑपरेशन, यानी कि द्विआधारी संक्रिया। ऐसे ऑपरेशन जो किसी सेट में से एलिमेंट को लेकर के उस पर वर्क करके उसी सेट का एलिमेंट बनाते हैं या उसी एलिमेंट में रखते हैं, सॉरी उसी सेट के एलिमेंट में रखते हैं, तो उसे हम लोग बोलते हैं यहां पर बाइनरी ऑपरेशन।
इसका एक और नाम यहां पर होता है, इसको एक और तरीके से यहां पर, नाम नहीं, इसको एक और तरीके से यहां पर बताया जाता है कि अगर आप ऑपरेशन की बात करते हो तो हम लोग उसको बोलते हैं बाइनरी ऑपरेशन, और अगर हम यहां सेट की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि जो सेट है हमारे पास, जो जैसा ये इंटीजर था तो हम लोग इसको लिए कहेंगे कि G is closed with star operation. इसके लिए हम कहेंगे कि G हमारे पास यहां पर, ये G जो है, G हमारे पास यहां पर स्टार ऑपरेशन के लिए क्लोज्ड है। हम ये कहते हैं कि स्टार ऑपरेशन, जो भी हमें ऑपरेशन दिया हुआ है उस ऑपरेशन के लिए हमारा सेट संवृत है। क्लोज्ड मतलब होता है, इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं संवृत, यानी कि संवृत है। हम लोग कहेंगे कि यहां पर जो Z है, जो इंटीजर है, वो प्लस ऑपरेशन के लिए संवृत है, योग संक्रिया के लिए संवृत है, करेक्ट। अगर हम मान लो इन एलिमेंट को मल्टीपल करें तो, अगर हम आई के ही एलिमेंटों को मल्टीपल कर दें तो, अगर हम आई के ही दो एलिमेंटों को मल्टीपल करेंगे तो इस आई के ही एलिमेंट हम लोगों को नजर आएंगे। तो दो एलिमेंट पर ऐसा ऑपरेशन कि उसको वर्क करवाने पर उसी सेट का एलिमेंट बनाता हो तो वो ऑपरेशन होता है बाइनरी ऑपरेशन। तो हम लोग कह सकते हैं कि मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन भी इसका क्या होगा, बाइनरी ऑपरेशन होगा। ये जो सेट है मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन के लिए क्लोज्ड है, संवृत है, राइट। आए समझने में? तो आपको पहले ग्रुप समझने के पहले पहले आप लोगों को बाइनरी ऑपरेशन समझना है, राइट। तो बाइनरी ऑपरेशन आपको ने देखा, समझा आपने। अब ग्रुप क्या है, अब उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखो जरा कि यहां पर हमारे पास हमारे पास जी एक नॉन वॉइड सेट है। तो देखो जरा, जी हमारे पास एक नॉन वॉइड यानी कि अरिक्त, अरिक्त समुच्चय है, नॉन वॉइड सेट है, राइट, अरिक्त समुच्चय। नॉन वॉइड मतलब कोई ना कोई एक एलिमेंट तो इसमें होगा ही होगा। अब देखो जरा यहां सबसे पहली बात, फर्स्ट ये आपका एक नॉन वॉइड ऑपरेशन होना चाहिए और साथ में जो ये स्टार है वो binary operation, non void set होना चाहिए और ये बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए कि द्विआधारी संक्रिया।
तो सबसे पहले कि कोई भी सेट जो है अपने ऑपरेशन के लिए ग्रुप कब बनता है, तो इसके लिए हम लोगों को उसके अंदर तीन यहां पर प्रॉपर्टी देखने को मिलनी चाहिए, या हम लोग कह सकते हैं कि तीन जो यहां पर एक्सियोम्स हैं, तीन जो अभिगृतियां हैं, वो सेट उस ऑपरेशन के लिए संवृत होना चाहिए, उस ऑपरेशन के लिए वो यहां पर सेटिस्फाइड होना चाहिए। तो क्या ये जो तीन प्रॉपर्टी हम लोग देख रहे हैं, क्या इनके लिए सेटिस्फाइड होता है? तीन प्रॉपर्टी कौन कौन सी होगी? एक तो होगी एसोसिएटिविटी यानी कि साहचर्यता, एसोसिएटिविटी जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं साहचर्यता, एसोसिएटिविटी साहचर्यता मतलब यहां पर उस सेट के जो एलिमेंट हैं उन एलिमेंटों के अंदर एसोसिएटिविटी होती है, साहचर्यता होती है, जिसका अर्थ यह होता है कि अगर हमारे पास यहां पर जैसे मैंने यहां लिखा कि अल्फा, बीटा और गामा तीन एलिमेंट हमने जी में से लिए, जी में से लिए, देन तो अगर हम अल्फा स्टार, बीटा स्टार और गामा अगर हम यहां लेते हैं तो इसकी value alpha star, beta and star gamma, right. तो ये क्या है हमारे पास? एसोसिएटिविटी, साहचर्यता, जो ये बताती है कि जी के अंदर अगर आप कोई भी तीन एलिमेंट लेते हैं तो जो देखो ब्रैकेट आपको दिख रहा है यहाँ पर, तो ब्रैकेट्स का मतलब यहाँ पर क्या होता है? ब्रैकेट का मतलब है कि सबसे पहले आप लोगों को जो ब्रैकेट दिया हुआ है मतलब पहले उसे सोल्व करना है, यही तो हम लोग समझते हुए हैं आज तक। तो ब्रैकेट का मतलब ये हो गया कि पहले आप क्या करें कि लास्ट के दो एलिमेंट को आप लोग उस ऑपरेशन से ऑपरेट करवाएं। तो लास्ट के दो एलिमेंट को ऑपरेट करने के बाद इससे बनने वाला जो रिजल्ट होगा उस रिजल्ट को आप ए के साथ ऑपरेट करवाएं, राइट। इसको हम लोग इस तरह से ले सकते हैं कि जैसे two plus three plus five, तो आप फाइव और थ्री को ऐड करें तो एट बन गया। अब इस एट को इस टू के अंदर ऐड कर दें तो कितना आ गया? टेन आ गया, राइट। तो यह कहा जा रहा है कि लास्ट के दो एलिमेंटों को ऑपरेट करके पहले वाले एलिमेंट से ऑपरेट करें, चाहे आप पहले दो एलिमेंट को ऑपरेट करके लास्ट के एलिमेंट से आप लोग ऑपरेट करें, तो इससे यदि रिजल्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ऐसे जो आ, ऐसे जो एलिमेंट हैं वो स्टार ऑपरेशन के लिए या स्टार ऑपरेशन जो है वो एसोसिएटिविटी रखता है, राइट। तो हम लोग ये आसानी से देख सकते हैं कि ये टेन बन रहा है। अगर हम यहाँ पर पहले अगर दो और तीन को ऐड करते और बाद में पांच को ऐड करते तो फाइव प्लस फाइव तब भी हमारे पास यहाँ टेन आता, राइट ना। एसोसिएटिविटी। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये एसोसिएटिव, ये सब हमने देखा हुआ है एसोसिएटिविटी के बारे में।
ठीक, एसोसिएटिविटी। इसके बाद अगर हम यहां देखें तो हम लोगों को यहां पर सबसे पहले अब मेन इसकी जो डेफिनेशन है उसके अकॉर्डिंगली हमारे पास यहां पर अब identity, additive identity, sorry identity के बारे में विचार करना चाहिए। आइडेंटिटी यानी कि तत्समकता, तत्समकता। अब हमारे पास स्टार ऑपरेशन है, स्टार ऑपरेशन है इसलिए हमने आइडेंटिटी लिखा है। हमें स्टार के बारे में जो ऑपरेशन दिया हुआ है उसके बारे में पूरी तरीके से पता नहीं है। अगर सपोज करो कि ये स्टार ऑपरेशन प्लस होता, जो हम जो जनरली पढ़ते हुए आ रहे हैं, यानी कि एडिशन ऑपरेटर होता, तो एडिशन ऑपरेटर होता प्लस अगर होता हमारे पास, जो हम लोग नॉर्मली पढ़ते हुए आए हैं, तो प्लस ऑपरेशन के लिए जो आइडेंटिटी होगी उसको हम लोग बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। और मल्टीप्लीकेशन अगर हम यहां पर ऑपरेशन लेते हैं तो उसके लिए आइडेंटिटी बनेगी मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी। हिंदी में बोलते हैं योज्य तत्समक और गुणन तत्समक, है ना। तो एडिटिव आइडेंटिटी और मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी। तो यहां हम जब आइडेंटिटी की बात कर रहे हैं तो आप अब यहां समझिए जरा, क्योंकि आप लोगों को आइडेंटिटी और इसके बाद हम पढ़ेंगे इनवर्स, तो ये दो जो डेफिनेशन है ना वो मोस्ट इंपोर्टेंट, बहुत अच्छे से आपको लोगों को समझनी है, बहुत अच्छे से आप लोगों को इनको समझनी है, इनको देखना है, क्योंकि आइडेंटिटी और इनवर्स को हम लोगों को सेट के अंदर चेक करना होता है कि क्या आइडेंटिटी इनवर्स उस सेट के अंदर हमें मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे, राइट। तो देखो आइडेंटिटी के बारे में सबसे पहले तो पहले जो मैं आप लोगों को जो डेफिनेशन बता रहा हूं, जो समझा रहा हूं आइडेंटिटी के बारे में, आप उसको हमेशा आप उसको हमेशा उसी तरीके से अपने दिमाग में रिकॉल करना जैसे मैं आप लोगों को जो आपको स्पीच करूंगा। क्या होती है आइडेंटिटी? देखो आप कोई भी एक एलिमेंट ले लो, आपके सेट में से आपने कोई भी एक एलिमेंट ले लिया, तो मैंने यहां पर कोई भी एक एलिमेंट ले लिया। अब सपोज करो कि मैंने एक रियल नंबर का सेट ले लिया, है ना, या मैंने इंटीजर नंबर का सेट ले लिया, कोई सा भी ले लो। तो सपोज करो मैंने रियल नंबर का सेट ले लिया। अब रियल नंबर का जो सेट लिया इसमें से एक एलिमेंट उठाया हमने। अब इसमें से अगर एक एलिमेंट उठाया तो सपोज करो मैंने इसमें से टेन ले लिया, राइट। अब इस टेन के अंदर मैं ऐसी कौन सी संख्या ऐड करूं, है ना, मैं इस टेन के अंदर इस रियल नंबर में से ही आने वाला ऐसा कौन सा एलिमेंट यहां पर ऐड करूं कि ये इस टेन पे कोई फर्क नहीं डाले, उसको वैसा का वैसा हमें ला करके दे दे। तो आपको तुरंत फटाफट से जवाब मिल चुका होगा कि ऐसा आर के अंदर ऐसा एलिमेंट जीरो होता है। अगर हम जीरो को इसमें ऐड करेंगे तो हमारे पास टेन आएगा। आप इसको चाहे लेफ्ट साइड से ऐड करें, चाहे इसको आप राइट साइड से ऐड करें, तो तब भी हमारे पास यहाँ पर टेन ही होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि लेफ्ट से हम लोग ऐड करें तो वो चेंज आए, राइट से ऐड करें तो वो चेंज आए, दोनों डिफरेंट डिफरेंट आए, ऐसा हमें नहीं देखने को मिलता। हमेशा आ, ये कम्यूटेटिव यानी कि क्रम विनिमय होने चाहिए।
तो लेफ्ट साइड करो या राइट साइड करो, आइडेंटिटी को हमेशा रिजल्ट वैसा ही हमें फाइंड होना चाहिए, मिलना चाहिए। तो ये तो प्लस की बात करी, अगर मान लो मैंने मल्टीप्लीकेशन लिया हुआ होता, अब सपोज करो कि ये आर है, अब आर में से मैंने ले लिया सपोज करो फाइव डिवाइड बाई टू, अब फाइव डिवाइड बाई टू मैंने ले लिया यहाँ पर, और मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अब मुझे यहाँ पर फाइव डिवाइड बाई टू को मैंने ऑपरेशन यहाँ पर अब मल्टीप्लीकेशन का ले लिया, पहले ऑपरेशन हमारे पास प्लस का था, अब मैंने ऑपरेशन यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन का ले लिया। तो मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन के लिए अब मैं आपसे ये कहना चाहता हूं यहाँ पर कि फाइव बाई टू जो एलिमेंट है उसके अंदर हम ऐसे किस एलिमेंट को मल्टीपल करें कि ये इसके रिजल्ट में कोई फर्क नहीं डाले, इसको वैसा का वैसा ला करके दे दे। तो आर में से ही लिया हुआ एक एलिमेंट फाइव बाई टू है, तो आर में से ही एक आपके पास ऐसा एलिमेंट आपके पास होना चाहिए जो इस पे कोई फर्क नहीं डाले, उसका रिजल्ट वैसा का वैसा ला करके दे दे। तो आपको बिल्कुल तुरंत पहचानने में आ चुका होगा ये ये जो हमारे पास एलिमेंट होगा वो वन होगा। तो आर में से ही ऐसा एलिमेंट वन हमारे पास ये है जो इसके रिजल्ट को वैसा का वैसा ला करके दे रहा है। तो मल्टीप्लीकेशन के लिए हमारे पास यहाँ जो आइडेंटिटी बनी है वो वन है, और एडिशन के लिए जो यहाँ पर आइडेंटिटी बनी है वो हमारे पास जीरो है। तो ऑपरेशन अगर आपके डिफरेंट डिफरेंट होंगे तो आइडेंटिटी भी आपकी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है, कुछ सेम भी हो सकती है, कुछ डिफरेंट डिफरेंट भी हो सकती है, राइट ना। तो हमारे पास अगर ऑपरेशन डिफरेंट है तो आइडेंटिटी भी डिफरेंट होगी, पर लेकिन ध्यान दो इसके अंदर आइडेंटिटी की जो जो मैं जो रिकॉल कर रहा हूं, मैं जो स्पीच कर रहा हूं, उसमें मैं एक बात आपको कॉमन रख रहा हूं। तो ऑपरेशन चाहे आपको कैसे भी दे दिया जाए, आपको तो बस हमेशा एक ही बात को स्पीच करना है कि आइडेंटिटी एक ऐसा एलिमेंट होता है, आइडेंटिटी एक ऐसा एलिमेंट होता है उसी सेट में से कि अगर हम किसी एलिमेंट पर, जो कि उसी सेट में से लिया जाए, तो अगर हम उसी सेट के एलिमेंट पर उस आइडेंटिटी से वर्क करवाते हैं तो उस एलिमेंट पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो एलिमेंट वैसा का वैसा हमें प्राप्त हो जाता है। बस यही आपको रिकॉल करना है जब भी आपको आइडेंटिटी ढूंढनी है। तो यहां पर भी देखो इस तरह से ही हुआ, आइडेंटिटी एक ऐसा एलिमेंट है जो किसी पे वर्क करता है तो उसके रिजल्ट में कोई फर्क नहीं डालता है, उसको वैसा का वैसा ला करके देता है। क्या होगा? आइडेंटिटी, राइट। तो हम लोगों को यहाँ पर ये आसानी से देखने को मिला। तो आइडेंटिटी के बारे में आप आसानी से आप जान चुके होंगे। तो यहाँ पर हम जनरली जो है प्लस ऑपरेशन और मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन के लिए जीरो और वन हम यहाँ लेते हैं, पर लेकिन अगर हम यहाँ पर ऑपरेशन कुछ डिफरेंट भी अगर रखना चाहते हैं तो फिलहाल अभी अगर हमने ई रखा है, सॉरी स्टार रखा है अगर हमने ऑपरेशन, तो फिर हम यहाँ पर आइडेंटिटी को ई से शो करेंगे, ठीक। अब प्लस हुआ तो ये जीरो बन जाएगा, मल्टीप्लिकेशन हुआ तो ये वन बन जाएगा, राइट। तो आइडेंटिटी की डेफिनेशन हमें इस प्रकार से मिलेगी। तो यहाँ जो ये हमारे पास ई है, ये हमारे पास सेट में होना जरूरी है, उस सेट में पाया जाना चाहिए। तो आइडेंटिटी की डेफिनेशन हम यहाँ लिखेंगे कि for every a elements of the G, G के प्रत्येक एलिमेंट के लिए, ऐसा नहीं है कि दो एक आध एलिमेंट के लिए ही आइडेंटिटी वर्क करे, प्रत्येक एलिमेंट के लिए देखा जाता है कि प्रत्येक एलिमेंट पर अगर हम आइडेंटिटी को आइडेंटिटी को ऑपरेट करवाते हैं तो वो उसके रिजल्ट में कोई फर्क नहीं डालता। तो for every elements of the G there exist E elements of the G such that, अब इनके मतलब आपको समझ में आने चाहिए सिंबल के। फॉर एवरी यानी कि प्रत्येक, इसको इस तरह से लिखा जाता है, प्रत्येक जी के एलिमेंट के लिए, तो for every a elements of the G, प्रत्येक जी के एलिमेंट के लिए there exist यानी कि विद्यमान है, है ना, इसको हम बोलते हैं there exist, there exist विद्यमान है, विद्यमान है। सच that इस प्रकार से, तो जी के प्रत्येक एलिमेंट के लिए जी में ही ई इस प्रकार से विद्यमान है कि कि A star E equal to A equal to E star A, मतलब जब हम किसी ए एलिमेंट पर उस आइडेंटिटी से वर्क करवाएं तो ये उस एलिमेंट पे कोई फर्क नहीं डाले, इसको वैसा का वैसा ला करके देते, राइट। चलिए, तो ये तो हमने आइडेंटिटी के बारे में पढ़ा है ना। अब आप लोग इनवर्स के बारे में डिस्कस करो। इनवर्स, इनवर्स क्या है? तो यहां इनवर्स के लिए अगर हम बात करें तो देखो इनवर्स, इसको बोलते हैं हिंदी में हम लोग प्रतिलोम। देखो अब बिल्कुल वही जैसे आइडेंटिटी की आप लोगों को आइडेंटिटी ढूंढने के लिए वो मेरा स्टेटमेंट याद रखना है आपको, बिल्कुल उसी तरीके से इनवर्स का भी स्टेटमेंट आपको हमेशा ध्यान रखना है। कभी भी आप आइडेंटिटी इनवर्स ढूंढोगे तो वो स्टेटमेंट अपने दिमाग में पहले रिकॉल करना, उसके बाद आप उसको देखना, तो आपको आइडेंटिटी इनवर्स ढूंढने में कोई परेशानी नहीं होगी, आपको तुरंत मिलेगी। अब इनवर्स का मतलब क्या है? इनवर्स का मतलब है कि मैं इसको बड़े सिंपल से पहले एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं कि अभी अभी हमने क्या देखा कि नंबर के लिए प्लस ऑपरेशन के लिए हमारे पास जीरो जो है वो उसकी एडिटिव यानी कि योज्य तत्समकता होती है, एडिटिव आइडेंटिटी होती है, राइट। तो प्लस ऑपरेशन के लिए जो जीरो है वो उसका एडिटिव आइडेंटिटी होता है। तो देखो जरा हमने क्या देखा था कि प्लस ऑपरेशन के लिए जीरो उसकी एडिटिव आइडेंटिटी होती है। तो अगर आप यहां पर रियल नंबर में से या इंटीजर नंबर में से किसी में से एक एलिमेंट आप ले रहे हैं फाइव, तो आपने रियल नंबर में से कोई एक एलिमेंट ले लिया फाइव। अब इस फाइव के अंदर हम ऐसा कौन सा एलिमेंट ऐड करें कि इससे इस ऑपरेशन की आइडेंटिटी हमें मिले।
है ना। रिकॉल करो अपने दिमाग में इस स्टेटमेंट को, मैं जैसा पढ़ रहा हूं आप लोग हमेशा किसी भी सेट में ऐसे ढूंढेंगे कि उस सेट का कोई एक एलिमेंट लिया हमने तो उसी सेट में से एक एलिमेंट ऐसा हमें देखना है कि उसको जब हम लोग उस ऑपरेशन से ऑपरेट करवाएं, अगर हम उसको प्लस ऑपरेशन दिया हुआ है तो अगर हम उसको प्लस करें तो उससे प्लस की ही आइडेंटिटी, अब प्लस की आइडेंटिटी क्या आती, शून्य, जीरो, तो वो हमें मिले। तो आपको फटाफट से याद आ चुका होगा कि ऐसा जो एलिमेंट है वो हमारे पास होगा माइनस का फाइव, तो फाइव को माइनस फाइव से हम ऐड करेंगे तो शून्य बनेगा, राइट। अगर मैं मान लो मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन लेता हूं और मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन लेता हूं तो मैंने यहां पर फाइव लिखा, यहां मल्टीप्लीकेशन लिखा। अब बताओ जरा आप लोग कि यहां पर फाइव को ऐसे में किस एलिमेंट से मल्टीपल करूं, रियल नंबर के ही किस एलिमेंट से अगर मैं मल्टीपल करूं कि उससे हमें प्लस की ही आइडेंटिटी हमें मिल जाए, प्लस सॉरी मल्टीप्लीकेशन की आइडेंटिटी हमें मिल जाए। तो मल्टीप्लीकेशन की आइडेंटिटी हमारे पास क्या है, वन, तो वन हमें मिलनी चाहिए। तो जाहिर सी बात है कि ऐसा एलिमेंट आप लोगों को मिल जाएगा और वो एलिमेंट हमारे पास होगा वन अपॉन फाइव। तो हम कहते हैं यहां पर कि जो फाइव है वो वन अपॉन फाइव का इनवर्स है या वन अपॉन फाइव जो है वो फाइव का इनवर्स है। मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन है इसलिए मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स है। अगर यहां पर प्लस ऑपरेशन होता तो उनको बोलते हैं एडिटिव इनवर्स, योज्य प्रतिलोम, और ये हमारे पास होगा गुणन प्रतिलोम। तो यहां पर हमारे पास जो है देखो प्लस है तो यहां पर माइनस फाइव बना, मल्टीप्लीकेशन है तो वन अपॉन फाइव बना। तो ऑपरेशन जैसे होते हैं तो सेम एलिमेंट पर ऑपरेशन के डिफरेंट होने पर हमारे पास उसके इनवर्स भी डिफरेंट आते हैं, क्योंकि ऑपरेशन के लिए आइडेंटिटी जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है, राइट। तो यहां पर हम लोग आसानी से देख सकते हैं कि ये प्लस ऑपरेशन, मल्टीप्लिकेशन ऑपरेशन और इस तरह से हमें रिजल्ट मिला। तो देखो अब हम यहाँ पर इनवर्स के लिए जो स्टेटमेंट बनाएंगे अपना, वो स्टेटमेंट हमारे पास इस प्रकार से होगा। सुनिएगा, स्टेटमेंट क्या है हमारे पास, स्टेटमेंट इस तरह से होगा, किसी भी एलिमेंट पर उस सेट के किसी भी एलिमेंट पर उसी सेट के ऐसे एलिमेंट को हम जब ऑपरेट करवाते हैं ऑपरेशन से, तो वो बाइनरी ऑपरेशन उससे बनने वाला रिजल्ट उस ऑपरेशन की आइडेंटिटी ही दे, तो ऐसा जो एलिमेंट होता है वो पहले वाले एलिमेंट का इनवर्स होता है, राइट। दोबारा सुनिए, इनवर्स किसे कहेंगे कि कोई एलिमेंट जब दूसरे एलिमेंट पर ऑपरेट होता है तो उससे उस ऑपरेशन की आइडेंटिटी बनाता हो, तो ऐसा जो एलिमेंट है वो एडिटिव सॉरी इनवर्स कहलाता है। अब प्लस है तो एडिटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेशन है तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। अब इसको हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, देखो जरा कि इनवर्स क्या है। तो इनवर्स के लिए हम लोग यहाँ कहेंगे For every a not equal to, uh, for every a elements of the G there exist, there exist, यहां पर हमने ले लिया b elements of G such that a star b equals to identity equals to b star a। ठीक, तो हम लोग कहते हैं कि b is b is inverse of A, right, B is inverse of A या A is inverse of B, right। तो देखो जरा, यहां पर मैंने एक ब्रैकेट छोड़ा हुआ है, है ना। तो ये ब्रैकेट क्यों हमने यहां पर छोड़ा हुआ है, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि यहां पर हमारे पास इनवर्स तो हम लोग ढूंढ रहे हैं, तो यहां पर एक शर्त आप लोग ध्यान दीजिए, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जब हम लोग ढूंढते हैं तो हमारे पास जिस भी एलिमेंट का हम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ढूंढ रहे हैं उसका नॉन इक्वल टू जीरो होना जरूरी है, क्योंकि ए के लिए ए के लिए जो इसका इनवर्स होगा वो हमारे पास ए इनवर्स होगा, है ना, और ए इनवर्स का मतलब होता है वन अपॉन ए, राइट। तो अब आपको समझ में आ चुका होगा कि यहाँ ए इक्वल टू जीरो होता तो उसका इनवर्स यहाँ पर विद्यमान नहीं होता, इसलिए मल्टीप्लिकेटिव जो इनवर्स होते हैं वो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के लिए उस ए का जीरो नहीं होना जरूरी होता है। जो भी एलिमेंट नॉन जीरो होते हैं उसी के ही इनवर्स अवेलेबल होते हैं, राइट। इसलिए मैंने जो ये ब्रैकेट लिखा है, इस ब्रैकेट के अंदर मैंने यहाँ पर, अब यहाँ पर मुझे शो करना है कि ये जो हमारे पास ए है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, और जीरो जो है वो हमारे पास एडिटिव आइडेंटिटी है, राइट, एडिटिव आइडेंटिटी। तो मैं इसको जो है यहाँ पर, अब क्योंकि हमने स्टार ऑपरेशन लिया है इसलिए हमें पूरे पूरे तरीके से ध्यान नहीं है कि यहाँ पर ऑपरेशन प्लस वाला है या मल्टीप्लिकेशन वाला है या किस तरीके का है, जैसा भी दिया हुआ होगा वैसा होगा, पर लेकिन a not equal to zero हम यहाँ लिखेंगे, राइट। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पर इनवर्स अवेलेबल होंगे, करेक्ट। तो ये हम लोग इस प्रकार से इनवर्स यहाँ पर ढूंढते हैं और इसको इनवर्स को हम लोग यहाँ पर देखते हैं, राइट। तो यहाँ हमारे पास इस तरह से ये इनवर्स भी देखने को मिला है ना, और आइडेंटिटी भी हमने पढ़ी, एसोसिएटिविटी भी हमने पढ़ी। तो जो भी सेट जो भी सेट हमने जी सेट कर लिया था, तो जो भी सेट स्टार ऑपरेशन के लिए जो कि बाइनरी ऑपरेशन है, तो वो बाइनरी ऑपरेशन अगर ये तीन प्रॉपर्टी फॉलो करता है तो ये जो सेट है जी उस ऑपरेशन के लिए ग्रुप होता है, यानी कि समूह होता है, राइट। मैंने क्या कहा, दोबारा सुनिए, एक सेट है जी और उसके अंदर एक बाइनरी ऑपरेशन है, तो ये बाइनरी ऑपरेशन अगर ये तीन प्रॉपर्टी फॉलो करता है तो वो सेट जी उस बाइनरी ऑपरेशन के लिए ग्रुप होता है। तीन प्रॉपर्टी में एसोसिएटिविटी, आइडेंटिटी और इनवर्स। और ध्यान दीजिए, अगर यहां हम एक प्रॉपर्टी और शामिल कर दें, जैसे कि क्रम विनिमयता यानी कि कम्यूटेटिविटी। कम्यूटेटिविटी आप लोग अच्छे से जानते हैं कि दो को पांच में जोड़िए चाहे पांच को दो में जोड़िए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आठ को सात से मल्टीपल कीजिए या सात को आठ से मल्टीपल कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। यानी कि ए स्टार बी से वही रिजल्ट आए जो बी स्टार ए से आए। तो अगर हमारे पास इस ऑपरेशन के लिए कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी भी फॉलो होती है तो फिर ये ग्रुप ग्रुप एबेलियन ग्रुप यानी कि क्रम विनिमय समूह बन जाता है, आबेली समूह बन जाता है। तो आबेली समूह क्या होते हैं, जो चार प्रॉपर्टी फॉलो करते हैं, जिसमें तीन तो प्रॉपर्टी ग्रुप की और एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी होती है क्रम विनिमयता की, यानी कि कम्यूटेटिव ग्रुप की। तो कम्यूटेटिव ग्रुप क्या होता है, क्रम विनिमय ग्रुप समूह क्या होता है, जो क्रम विनिमयता नियम को संतुष्ट करता हो, राइट। तो हम लोग इसको यहां पर ये लिख सकते हैं, हम लोग यहां लिख सकते हैं एबेलियन ग्रुप के बारे में, एबेलियन ग्रुप यानी कि इसको हम लोग कम्यूटेटिव ग्रुप भी कहते हैं, हिंदी में इसको हम लोग आबेली समूह या क्रम विनिमय समूह कहते हैं, ठीक कहते हैं। तो इसके लिए पहला कि जो जी है स्टार ऑपरेशन है, उसके लिए फर्स्ट कि जी स्टार जो है वो एक तो ग्रुप होना चाहिए, राइट, और सेकंड फॉर एवरी कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी। और कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी फॉलो करनी चाहिए। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या होगी हमारे पास, फॉर एवरी, है ना, प्रत्येक एलिमेंट के लिए, for every a elements of the G, for every a element a b elements of the G, then तो A star B equal to B star A, right. तो ये प्रॉपर्टी जो फॉलो करेगा वो हमारे पास होगा एबेलियन ग्रुप। तो आपने देखा इस तरह से ग्रुप डिफाइन किया जाता है, पर ये आपने अभी सिंबलिक फॉर्म में समझा है। सिंबलिक फॉर्म में आपने समझा, इसने सभी तरह के सेट के बारे में यहाँ पर बात की है। हम यहाँ पर क्योंकि रियल एनालिसिस हम लोग पढ़ रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पर नंबर सिस्टम होगा, यानी कि नंबर वाले सेट होंगे, और नंबर के जो सेट यहाँ होंगे तो उनको हम तुरंत पहचान भी सकते हैं, फटाफट से कैलकुलेट भी कर सकते हैं, क्योंकि नंबर्स पर ही हम लोग आज तक स्टडी करते हुए आए हैं। तो नंबर्स से रिलेटेड मैं कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल लूंगा और वो एग्जाम्पल जो है आपको ग्रुप को और फील्ड को समझने में काफी हेल्प करेंगे। आपको पता लगेगा कि कौन-कौन से ग्रुप बन सकते हैं और कौन-कौन से ग्रुप नहीं बन सकते, राइट। तो हम लोग जो यहाँ पर हैं जो एग्जाम्पल हैं वो हम लोग अब अगले लेक्चर में लेंगे कि किस तरीके से ग्रुप डिफाइन होता है, कि कैसे हम लोग किसी सेट को पहचान करके ये बता सकते हैं कि वो ग्रुप होगा या नहीं होगा। तो ग्रुप के कुछ हम लोग एग्जाम्पल वो हम अगले लेक्चर में लेंगे और हम अगले लेक्चर के अंदर ही फील्ड भी हम लोग समझेंगे, फील्ड के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, तो आज के लेक्चर को हम लोग यहीं फिनिश करते हैं। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।